नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं टैका अनबॉक्सिंग आज की इस वीडियो में हम इंबॉक्स करने वाले एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग कैमरा जो है क्यूबो स्मार्ट कैम 360 जैसे इसका नाम है इस पर्टिकुलर कैमरा को आप 360 डिग्रीज में यहाँ पर रोटेट कर सकते हो इसके अंदर आपको पैन तिल्ट का फंक्शन देख आपको इसका डेडिकेटेड एप्लिकेशन भी देखने मिलते हैं जिसके अप डिरिकली लाइफ फीड वाच कर सकते हो एप्लिकेशन में यहाँ पर आपको गूगल एसिस्टेंट अलेक्सा का भी सपोर्ट उन्होंने प्रोवाइड के है घीर सारे और भी फीचर्स और फंक और सबसे इंपोर्टेंट चीज मतलब इनका जो क्लाउड बेस सर्वर है ना वो भी आपको इंडिया में ही देखने मिलेगा तो यह जो फैक्टर से ना क्यूबो कंपनी को एक ट्रस्टेड इंडियन ब्रांड यहाँ पर बनाती है इन टर्म्स ऑफ स्मार्ट कामरा और यहा पर आपको देखने मिलता है इसका पान अंडिल्ट फंक्शन अंडियस आप सीलिंग पर इसे मांट कर सकते हो और पीची की तरफ यहाँ पर उन्होंने उसके कुछ फीचेस मेंशन किया जैसे की 360 डिग्री पान, फुल कलर इन लो लाइट, फुल HD वीडियो रिकॉर्डिंग इंट्रूडर अलाम सिस्टम, टूवे टॉक, परसंट डेक्शन, मोशन ट्रैकिंग, एक्स्पांडेबल स्टोरेज, अप्टू 256GB, वर्क्स विथ ऐलेक्सा गूगल असिस्टेंट, और नीचे की तरफ यहाँ पर उसकी MRP and additional details आपको देखने मिलते है तो जैसे हम इसे unbox करत है, काफी detail में आपको इसका user manual देखने मिलता है and फिर यहाँ पर आपको देखने मिलता है इसका warranty card and finally guys काफी बढ़िया packaging में वो actual camera उन्होंने provide किया and yes guys यह completely white color में आपको देखने मिलता है and यहाँ पर lens के नीचे की तरफ यहाँ पर उन्होंने microSD card slot भी provide किया and यहाँ पर camera completely glossy से finish में आपको देखने मिलता है, so guys यह है वो actual camera तो यहाँ पर सबसे पहले हम करते है इसे power on and करते है इसे application के साथ connect, तो power on करने के लिए यहाँ पर जो microSD cable है उसे आपको insert करने इसके microSD port में and फिर यहाँ पर आपको red color की LED light देखने मिलते है तो यह basically power on हो चुका है and यहाँ यह self-calibrate करता है तो आप देख सकते हूं यहाँ पर यह rotate हो रहा है pan and tilt होता है and यह calibrate होने के बाद यहाँ पर आपको जाना है क्यूबो application में and यहाँ पर जो list of devices है उसमें से आपको cam 360 को select करना है and yes पर click करके proceed करना है and फिर guys यहाँ पर application के अंदर camera का नाम आपको insert करना है and उसी के साथ यहाँ पर wifi credentials भी आपको enter करने and सारी process होने के बाद यहाँ पर QR code scan करना है so guys जो phone का QR code है न वो आपको cubo smart cam 360 से यहाँ पर scan करना है कुछ इस तरीके से and scan होते हैं यहाँ पर आपको एक prompt सुनाई देगा and यहाँ पर जो camera है वो connect हो रहा है and finally यहाँ पर जो camera है successfully connect हो चुका है फिर guys यहाँ पर जो Alexa account है उसको आपको यहाँ पर link करना है आपके Amazon के account के credentials आपको enter करना है and yes यहाँ पर Alexa account जो है successfully activate हो चुका है and उसके बाद यहाँ पर आपको introductory cloud plan भी देखने मिलता है so guys couple of months का cloud plan आपको free देखने मिलता है and yes finally यहाँ पर आप देख सकते हैं जो camera है वो connect हो चुका है completely जो live footage है आपको यहाँ पर visible हो जाता है बिना किसी lag के so guys camera तो यहाँ पर connect हो चुका है and yes यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करना चाता हो इसके physical overview के बारे में तो यहाँ पर completely white glossy finish में आपको यह camera देखने मलता है and यहाँ पर polycarbonate build उन्होंने इसमें provide कि ए and यहाँ पर आगी तरफ आपको cubo की branding देखने मिलते उसी की नीची की तरफ यहाँ पर on hanfie light indicator भी provide कि होता है and yes camera के side में यहाँ पर आपको उसका speaker भी देखने मिलता है उसी के साथ PG की तरफ यहाँ पर आपको micro USB port देखने मिलता है इसे power on करने के लिए and उसी के side में यहाँ पर उन्हों ने reset button भी इसका provide किया है so guys इस camera के जो build ना बहुत ही बड़िया यहाँ पर निकल कियाती है तो सबसे पहले यहाँ पर हम करते इसके अंदर एक memory card इंसर्ट तो यहाँ पर हमारे पास है sand desk का memory card 64 GB का and कुछ इस तरीके से आप इसमें memory card insert कर सकते हो and इसके अंदर आप up to 256 GB का भी memory card इंसर्ट कर सकते हो जो बहुती amazing बात है and guys जैसे मैंने आपको intro में भी बता है यह जो camera है यहाँ पर full HD में video को record करता है and इसके अंदर आपको built-in mic भी देखने मिलता है actually 2-way communication के लिए जिसे हम 3D time में यहाँ पर check out करेंगे but सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे इसके video quality को so यहाँ पर हमने कुछ videos इसमें record किये तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो normal lighting conditions का video footage hey guys so currently जो footage आप यहाँ पर देख पा रहे हो है completely cubo smart cam 360 से यहाँ पर record हो रहा है and यह जो audio भी अभी आप सुन पा रहे हो ना यह completely इसी camera से record हो रहा है and यहाँ पर जो सारे studio lights होते है उसे हमने फिलार turn on रखा है and यह जो footage आप देख पा रहे हो ना यह है full HD resolution में full lighting conditions में and yes guys उसी के साथ हम यहाँ पर देखेंगे low light video footage जहाँ पर low light में भी यहाँ पर आपको color footage इसमें visible हो जाएगा so guys यह जो currently आप footage यहाँ पर देख पा रहे हो ना यह low light mode में यहाँ पर record हो रहा है and आप देख सकते हो यहाँ पर भी आपको full colored footage इसमें visible हो जाता है हलाकि सिर्फ बाहर वाली एक ही light हमने फिलार turn on रखी है and सारे studio के lights यहाँ पर turned off है फिर भी आप देख सकते हो यहाँ पर complete colored footage आपको visible हो जाएगा and guys finally यहाँ पर हम देखते हैं इसमें night mode का footage so guys अभी जो footage आप देख पा रहे हो ना यह completely night mode वाला footage है जहाँ पर यह automatically switch हो जाता है night mode में जहाँ पर हमने सारे lights यहाँ पर turn off रखे है and yes यहाँ पर आप देख सकते हो completely darkness में भी यहाँ पर black and white में बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको जो footage आपको visible हो जाएगा so guys जैसे आपने यहाँ पर footage देखे काफी बढ़िया तरीके से यह low light में भी video record करता है full colors में and yes night vision में यहाँ पर इसका जो night vision mood है, infrared sensor turn on हो जाता है and night में भी यहाँ पर बहुत ही clear footage आपको visible हो जाएगा so guys इसके अंदर जो mic है वो तो audio recording करता है plus guys इसके अंदर आपको speaker भी देखने मिलता है two-way communication के लिए so guys यहाँ पर मैं एक short demonstration बताऊँगा जिसमें आपको idea आजएगी इसके two-way communication की so guys यहाँ पर मैं application की help से यहाँ पर बात कर रहा हूँ and थोड़ा बहुत जो echo आपको सुनाई देगा न that is because मैं camera के बहुत ही जाद अनस्तिक हूँ but yes कुछ इस तरहीगे से आप यहाँ पर application की help से भी आपका voice transmit कर सकते हो so guys जो two-way communication है न बहुत ही handy function बन जाता है अगर आपको remotely कहां से भी message send करना है तो directly इस camera की speaker में वो message prompt हो जाएगा and yes इसके अंदर है आपको motion detection भी देखने मिलता है तो motion detection को जैसे आप turn on करोगे न यह जो camera है continuous एक person का motion यहाँ पर detect करके उसे follow करता है तो आप देख सकते हूँ यहाँ बहुत ही बड़ी है तरीके से जो camera है वो pan हो रहा है according to the motion and आप देख सकते हूँ यहाँ पर as such कोई panning में आपको lag मैसूस नहीं होगा and plus guys यहाँ पर इसके अंदर है आपको alarm system भी देखने मिलता है तो जब भी आपको message prompt होता है कि motion detected है कोई person है unknown person detect हो चुका है यहाँ पर camera में तो यहाँ से आप alarm के option में जाके alarm को buzzer कर सकते हो कुछ इस तरीके से so guys यह जो intruder alarm वाला system है बहुत ही handy function बन जाता है बलाब कोई भी unknown person अगर आपके surveillance area में यहाँ पर enter होता है तो directly यहाँ पर आप alarm को buzzer कर सकते हो and plus guys इसके अंदर है आपको person detection का option देखने मिलता है जिसे आप enable कर सकते हो इसके application में जाके and यहाँ पर जैसी person detect होता है na immediately आपके smart phone के ओपर यहाँ पर notification आ जाता है and यहाँ पर आप application में भी देख सकते हो जितनी बारी यहाँ पर person detect हुआ है यहाँ पर आपको notification देखने मिलेंगे अगर आपके पास Alexa device है with display तो directly इसका footage आप Alexa device पर monitor कर सकते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो in shot उस वीडियो को अलेक्सा शो मी कैमेरा ओकी जैसे आपने देखा ना Alexa device पर जिसमें आपको display देखने मिलता है जैसे कि Alexa Echo Show devices उसमें directly इसका footage आप live monitor कर सकते हो जो बहुत ही amazing बात है and yes यह footage visible होने के लिए आपके Alexa device पर सबसे पहले आपको इसका skill को enable करना है तो आपको जाना है Alexa application में and फिर यहाँ पर क्यूबो skill है उसे बस आपको enable करना है and फिर directly आप आपके Echo Show devices पर इसका footage monitor कर सकते हो वो भी live and yes guys इस particular क्यूबो smart cam 360 में आपको application support भी देखने मलता है तो यहाँ पर हम देखेंगे क्यूबो application के UI को so guys यह है क्यूबो application and आप देख सकते हूँ यहाँ पर home screen के ओपर सबसे पहले यहाँ पर live footage मुझे visible हो रहा है and यहाँ पर आपको auto का option देखने मलता है जहांसे मैं resolution set कर सकता हूँ and currently यहाँ पर मैं resolution high में set कर रहा हूँ and यहाँ पर high resolution footage मुझे यहाँ पर visible होगा आप देख सकते हो यहाँ पर live footage visible हो रहा है and yes यहाँ सी आप recording को turn on कर सकते हो mic हो गया speaker हो गया plus यहाँ सी आप image को भी capture कर सकते हो and यह सारे images यहाँ पर आपको gallery में visible हो जाएंगे जो बहुत ही बढ़िया बात है उसी के साथ guys नीची की तरफ यहाँ पर आपको alarm का भी option देखने मलता है जिसे हम थोड़ी time में यहाँ पर check out करेंगे and yes यहाँ पर आपको settings का option देखने मलता है settings के menu में जाते ही सबसे पहले आप देख सकते हो camera currently turn on है recording settings को यहाँ सी आप customize कर सकते हो तो यहाँ पर मैंने currently select किया है when person is detected continuous recording को turn on किया and यहाँ पर recording LED light indicator को भी मैंने turn on किया है and फिर guys यहाँ पर आपको notification settings देखने मलता है जिसे आप customize कर सकते हो उसे के साथ यहाँ पर motion tracking को आप turn on कर सकते हो जिसे हमने थोड़ी time पहले check किया and yes यहाँ पर image rotate कर सकते हो अगर आप ceiling पर इसे mount कर रहे हो Alexa option को यहाँ पर हमने enable किया and फिर guys यहाँ पर आपको storage का option देखने मलता है आप देख सकते हो यहाँ पर जो SD card ने कितना consume किया है memory and यहाँ पर cloud storage कितना use है उसका complete data आपको visible हो जाएगा recording video quality यहाँ पर मैंने currently high पर set किया उसे के साथ यहाँ पर जो night view है उसे मैंने auto पर set किया आप low light always on mode में भी इसे set कर सकते हो and yes फिर नीचे की तरफ यहाँ पर आपको wifi settings देखने मलता है फिर time zone about the device and restart the device फिर guys यहाँ पर home screen के ओपर आपको एक joystick देखने मलता है and यह बहुत ही बढ़ी आतरीके से यहाँ पर work करता है उसे के साथ यहाँ पर आपको recording settings भी देखने मलता है आप directly phone से भी यहाँ पर recording को turn on कर सकते हो and yes यहाँ पर अगर आपको footage को monitor करने है date wise तो यहाँ पर आप calendar की हिसाप से भी footage को monitor कर सकते हो and yes guys अगर यहाँ पर आपको previous footage को watch करना है तो बस आपको scroll करना है and फिर यहाँ पर cloud storage की help से आप previous footage को यहाँ पर monitor कर सकते हो आप देख सकते हो यह है हमारा previous footage and guys नीची की तरफ यहाँ पर आपको person detection का भी option देखने मलता है तो आप देख सकते हो जितनी बार भी यहाँ पर person detect हुआ है यहाँ पर एक small video record होता है तो यहाँ पर मैं click करता हूँ तो आप देख सकते हो जब भी यहाँ पर person detected है यहाँ पर जो movement है person की तो यहाँ पर एक notification आ जाता है तो जी हाँ guys काफी well optimized application यहाँ पर आपको देखने मिलता है प्लस यहाँ पर modes का भी option उन्होंने प्रोवाइड किया है जहाँ पर आप home mode में इससे set कर सकते हो and yes इसके अंदर आपको customizations देखने मिलते है जहाँ पर आप इस particular camera में recording setting notification plus camera state को भी customize कर सकते हो तो रूटीन को इसमें add कर सकते हो and similar settings आपको देखने मिलते हैं यहाँ पर दूसरे modes में तो यह है away mode तो अगर आप घर से बाहर जा रहे हो तो यहाँ पर भी आप धे सारी चीजे इसमें customize कर सकते हो and finally यहाँ पर आपको देखने मिलता है क्लाउड पर स्टोर होगा तो बहुत सारे लोग बोलेंगे micro USB cable किसी ने detach किया या फिर camera कोई चूरी करके लिखे गया या फिर किसी ने इसका micro SD card remove किया फिर भी यहाँ पर आपको टेंचन लेने की ज़रुरत नहीं क्योंकि जब तक वो person remove कर रहा है या फिर इसे disconnect कर रहा है उसका complete जो footage है ना आपके cloud storage पर आपको visible हो जाएगा जो बहुत ही amazing बात है and guys यह जो cloud storage का इनका server है ना यह completely इंडिया में based है तो यहाँ पर भी complete जो आपका data है ना secured रहने वाला है so guys यहाँ पर अगर मैं final conclusion दूना क्यूबो smart cam 360 के बारे में बहुत ही amazing smart camera है guys आपके घर को, office की area को आप बहुत ही amazingly यहाँ पर monitor कर सकते हो plus guys इसके अंदर आपको धीर सारे security features भी देखने मिलते है and guys pricing बहुत ही जादा amazing है rupees 2890 rupees की price में आपको यह क्यूबो smart cam 360 available मिल जाएगा plus guys इसके साथ आपको एक साल की warranty भी देखने मिलते है and यहाँ पर जो after sales service है ना वो भी आपको pan India देखने मिलेगी जो बहुत ही amazing बात है so guys link में नीचे description box में drop कर दूँगा जरूर जाके check out कीजिए and plus guys यह जो cuber company है ना इसके आपको धेर सारे wide range of smart home devices देखने मिलते है जिने आप explore कर सकते हो उनके portal पे जाके उसकी भी link में नीचे description box में drop कर दूँगा so guys बस यही ता आज का वीडियो I hope आपको वीडियो पसंद आगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो please इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही tech related unboxing के लिए please subscribe कीजिए हमारे channel को और दोस्तों और एक important बात please मेरा facebook page और instagram page भी like कीजिए तो दोस्तों मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद